नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेटमी नौट 6N Pro पर म्यूजिक एप के प्रॉब्लेम को सॉल्फ कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो पर उस्तों में आपको इसी के रिगार्डिंग पर जो हैं सॉलुशन बताने वाला हो ठीक है तो दोस्तों आपको पता होगा कि आपको जो हैं बाइडिफॉल्ट एक म्य जाते हैं आपकी डिवाइस पर तो वह जो म्यूजिक एप है काम नहीं करते हैं यारु फिर आप उसमें कुछ भी गाना जो है प्ले नहीं कर पाते हैं यार फिर गाना जो सर्च करते हैं नहीं मिलते हैं ठीक है किसी भी तरह का error प्रॉब्लेम सो सकते तो इस वीडियो को अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखाई तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यह आप उनलाइन पेसा कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा जाके आप चेकाउट कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो श उपर जो आपको टीन लाइन ने दिखाई जा रहा है उपर में उसमें क्लिक करना है और सेटिंग पर जाना है और दोस्तों उसके बाद आपको यहापर मिलेगा अपडेट ऑटोमेटिक लिक आप्शन तो उसमें जाके दोस्तों आप जो है यहापर ऑटो अपडेट सेलेक् ठीक है तो एपको अपडेट वगएरा करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखे अपडेट के बार फीक्स होता था थे प्रॉब्लेम तो अच्छी बाद है लेकिन दोस्तों आपडेट के बाद भी अगर प्रॉब्लेम सौफ नहीं होते तो जाएंगे आपने मोबाल के उसके बाद clear data पर क्लिक करके clear all data करके okay कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जाईएगा permission setting पर तो storage permission को एलाव कर देना है बस उसके बाद device को restart वगरा कर ले और check करके दिखे problem solve हो चुका होगा ठीक है तो simple submit method follow कर लिजिए आपको कोई भी दिक्कत दुबारा से नहीं होगा और दोस्तों आज कल तो वेसे भी आपको बहुत सारे music applications मिल जाएगा तो अगर दोस्तों यह application काम नहीं भी करते तो आप play store से जाके कुछ दूसरा जो है music application आप install कर सकते ठीक है जियो 7 आपको मिल मुच्छ आपको मैं जाएड मुच्छ आपको मुच्छ